आप लोग यहाँ पर S S C G D का admit card download करते हैं और डाउनलोड करने के बाद जब आप लोगों के पास इस प्रकार की एरर आती है तो ये एरर क्या है, किस चीज़ की है और क्या करना चाहिए, आइए दोस्तों कंप्लीट जानकारी लेते हैं इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग देखिए, अगर इस तरीके की एरर आती है तो सबसे पहले आप लोग जाएंगे यहाँ एस एस सी की साइट पर admit card के लिए क्लिक करोगे यहाँ पर, और जिस तारीख को डेट है उस तरफ आप क्लिक करोगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद में जब आप लोग यहाँ जाएंगे सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद इस तरह से आपके पास रहेगा इंटरफेस आएगा, वहाँ से आप लोग पूरी जानकारी फिल कर देंगे। यहाँ से ये कर देंगे और देखिए यहाँ से ये डेट ऑफ बर्थ हम लोग फिल कर देंगे यहाँ पर, और ये फिल किया है हमने, ठीक है। जब आप लोग स्टेटस चेक करते हैं तो आपके देखिए यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर इस तरह की देखिए यहाँ पे एरर नजर आ रही है, sorry you have entered wrong registration I D और रोल नंबर और नेम और फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ। तो ऐसी एरर क्यों आ रही है, ऐसी एरर क्यों आ रही है? तो दोस्तों यदि आप लोगों के फॉर्म में भी इस प्रकार की कोई एरर आती है तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है, क्योंकि दोस्तों जब आप लोग यहाँ पर सर्च करेंगे तो दोस्तों देखिए यहाँ पर सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस से अट्ठाईस दो दो हज़ार चौबीस, देखिए इस ड्यूरेशन के अंदर जिसका भी एग्ज़ाम होगा उसी के लिए यहाँ पर यहाँ पर एप्लीकेशन के यहाँ पर शो करेगा, ठीक है कि नहीं है। तो इसका मतलब यदि आप लोगों की ये एरर आ रही है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि अभी आपका एग्ज़ाम यहाँ पर सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख के बीच में भी नहीं होगा, ठीक है। चलिए, तो आपका नेक्स्ट टाइम तक आपको वेट करना पड़ेगा, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कोई एरर आई हुई है, ठीक है। तो नेक्स्ट जैसी अपडेट होती है नेक्स्ट, तो वहाँ पर आप लोग दोबारा से जाके सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन में admit card में डाउनलोड करेंगे, वहाँ पर अभी तक देखिए यहाँ पर इस सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख को जो एग्जाम होगा वहीं तक के लिए यहाँ पर अपडेट किया गया है। तो नेक्स्ट और अपडेट हो जाएगा तो वहाँ से आप सर्च कीजिएगा, वहीं पर आप लोगों का admit card download हो जाएगा। तो देखिए फिलहाल किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आप लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं। चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आ गई। समझ में आ गई है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much. जो लोग नए जुड़े हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।